लतादीदी प्रणाम मैं नरेंदर मोधी बोल रहा हूँ मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि इस बार आपके जन्मदीन पर मैं हवाई जहाज में ट्रावेलिंग कर रहा हूँ मैंने सोचा जाने से पहले ही आपको जन्मदीन की बहुत बहुत शुपकामना है अगरिम बधाई दे दूँ आपका स्वास अच्छा रहे आपका आशिरवाद हम सभी पर बना रहे बस यही प्रार्थना और आपको प्रणाम करने के लिए मैंने अमेरिका जाने से पहले ही मेरा आना होगा 28 लेट नाइट और 29 मॉर्निंग और तब आपका जन्म दिन हो गया होगा जन्म दिन तो क्या मनाएंगे और मस घर में सब रोग तो आपका रता आशिर्वाद मिले तो अरे आपके आशिर्वाद हम मागते हैं आप तो हम से बड़े है अमर से बड़ा तो बहुत कुछ लोग होते हैं पर अपने काम से जो बड़ा होता है उसका अशिर्वाद मिलना बहुत बड़ी चीज़ है दिदी आप उमर में भी बड़ी है और काम में भी बड़ी है और आपने तो ये जो सिद्धी पाई है ये साधना और तपस्या करके पाई है मैं तो सोचती हूँ कि ये मेरे माता पीता का अशिरवाद है और सुनने वालों का अशिरवाद है मैं कुछ नहीं हूँ यही आपकी नमरता जो है यह हम नई पीडि के सब के लिए एक बहुत बड़ी सिख्षा है बहुत बड़ा हमारे लिए इंस्पिरेशन है कि आपने जीवन में इतना सबकुछ करने के बाद भी आपके मात्पिता के समस्कार और नमरता को हमेशा ही प्रात्विक्ता दी है मुझे तो खुशी है कि जब आप गरव से कहती हो कि आपकी मा गुजराती थी और मैं जब भी आपके पास आया आपने मुझे हमेशा कुछ गुजराती खिलाया आप क्या है आपको खुद पता नहीं है मैं जानती हूँ कि आप क्या आने से भारत का चित्र बदल रहा है और वो ही मुझे बहुत खुशी होती है बहुत अच्छा लगता है बदिदी आपके आसिरवाद बने रहे पुरे देश पर आपके आसिरवाद बने रहे और हम जैसे लोग कुछ नुकुछ अच्छा करते रहे मुझे आपने हमेशा प्रेणा दी है आपकी चिठी भी मुझे मिलती रहती है और आपकी कुछ नुकुछ भेट सोगाद भी मुझे बिलती रहती है तो ये अपना पन जो एक पारिवारिक नाता है उसका एक विशेस आनन्द मुझे होता है देख रही हूँ जानती हूँ कि आप कितने बीजी होते हैं और आपको कितना काम होता है क्या क्या सोचना पड़ता है जब आप जाके अपनी माता जी को माँ चूकर आये देखा तो मैंने भी किसी को भेजा था उनके पास और उनका असिरवाद लिया हाा मेरी मा को याद था और वो मुझे बता रही थी जी और टेरिवान पे उन्हों ने मुझे अशिरवाद दी या तो मुझे बहुत अच्छा लगा हमारी माँ बहुत प्रसंद थी आपके इस प्यार की कारण और मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आप हमेशा मेरी चिंता करती हैं फिर एक बार मैं आपको जन्मदीन की बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ इस बार मुंबई आया तो मन करता था कि रूबरू आ जाओं लेकिन समय के इतनी विस्ततातिक मैं आनी पाया लेकिन मैं बहुत ही जल्द आऊंगा और घर आ करके कुछ गुजराती चीज़े आपके हाथ सो खाऊंगा जी जरूर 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 ये तो मेरा सवागी होगा प्रणाम दीदी बहुत शुपकरमना है झाल, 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